नमस्ते, Boblyz Cafeteria N Travelogue में आप सबका स्वागत है। उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। आज हम बप्पा के लिए बनाएंगे महाराष्ट्र के ट्रेडिशनल ukadiche modak, जिसको कि हम चावल के आटे से नहीं रावा से बना के तैयार करेंगे। और एक बात है, गणपति के दिन 21 मोदक का भोग चढ़ाया जाता है, तो उसका भी प्रॉपर मेजरमेंट मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। तो वीडियो की एंड तक आप मेरे साथ जरूर बने रहिएगा। तो चलिए अभी बनाते हैं ukadiche modak. सबसे पहले हम एक कढ़ाई को गरम करेंगे और उसके अंदर डाल देंगे एक चम्मच देसी घी और साथ में उसके अंदर ऐड कर लेंगे एक चम्मच खसखस और थोड़े से कटे हुए कैशू नट और थोड़े से कटे हुए बादाम। ये तीनों चीज़ों को हम एक मिनट तक रोस्ट कर लेंगे और उसका जो कलर है वो चेंज हो जाएगा। उसके बाद हम इसके अंदर ऐड कर लेंगे ग्रेटेड कोकोनट और ग्रेटेड कोकोनट डालने के बाद हम उसको एक मिनट तक इस तरह से रोस्ट करेंगे और उसके बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे गुड़। जितना क्वांटिटी में हम नारियल को ऐड करेंगे उसका आधे क्वांटिटी में हम गुड़ को ऐड करेंगे। तो मैंने एक कप नारियल ले लिया था, तो उसके लिए मैंने ले लिया था आधा कप गुड़। तो फ्लेवर के लिए हम इलायची का पाउडर आधा चम्मच और साथ में जायफल को इस तरह से थोड़े से ग्रेट करके उसको भी डाल देंगे, जिसकी वजह से अच्छा फ्लेवर आ जाएगा। और थोड़ा टाइम तक उसको कुक करना है, ज़्यादा टाइम हमको कुक नहीं करना है, आ, क्योंकि ये अगर ड्राई हो जाएगा तो उसका जो स्टफिंग है वो अच्छा नहीं लगेगा। तो सिर्फ पाँच मिनट तक कुक करना है और फिर हम उसको एक प्लेट में निकाल देंगे। अभी मोदक का आउटर लेयर बनाएंगे, उसके लिए हम कढ़ाई के अंदर डाल देंगे डेढ़ कप दूध। आप दूध की जगह पे पानी का भी इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन दूध से बहुत ही टेस्टी और बहुत ही सॉफ्ट मोदक बनके तैयार होता है। और उसके साथ हम ऐड कर लेंगे थोड़े से चीनी, दो से तीन चम्मच चीनी को ऐड करेंगे और आधा चम्मच हम इसके अंदर घी को ऐड कर लेंगे। चीनी डालने की वजह से उसका जो आउटर लेयर है वो ज़्यादा टेस्टी लगता है और घी डालने की वजह से हमारा जो डो तैयार होगा वो बहुत ही अच्छा बन के तैयार होगा। तो उसके बाद हम इसके अंदर डाल देंगे एक कप रावा। ये बारीक वाली रावा है, आपके पास अगर ना हो तो आप उसको थोड़ा सा पीस के फिर उसको ऐड कीजिएगा और फिर धीमे आंच में हम उसको कुक करेंगे। आप देख सकते हैं अभी ये पूरा डो फॉर्मेट में आ गया है। हाँ, और एक बात है, आप अगर पानी से ये डो बना रहे हैं तो उसके अंदर वन फोर्थ चम्मच नमक ज़रूर ऐड कीजिएगा, जिसकी वजह से उसका जो मिठास है वो उभर के आएगा। उसके बाद हम इसको ढक के तकरीबन पाँच मिनट तक रख लेंगे और पाँच मिनट के बाद हम उसको एक प्लेट के अंदर निकाल देते हैं और फिर हाथ में थोड़ा सा पानी डाल के हम उसको मसल लेंगे। अभी भी ये थोड़ा गर्म है, पूरा ठंडा नहीं हुआ है। हम उसको पाँच मिनट तक अच्छी तरह से मसल लेंगे ताकि ये जो डो है वो अच्छी तरह से स्मूथ हो जाए।
डो अगर अच्छी तरह से कुक हुआ है तो हाथ में बिल्कुल भी नहीं लगेगा, नहीं तो हाथ में चिपक जाएगा। और बहुत सॉफ्ट डो बन के तैयार हुआ है। तो चलिए अभी मोदक बना लेते हैं। तो मोदक का जो सांचा है उसको पहले हम घी लगा के ग्रीस कर लेंगे और ये जो डो हमने बना के रखे थे उसी डो से थोड़े से लेके मोदक सांचे के अंदर डाल देंगे और उसके अंदर एक इस तरह से एक होल बना लेंगे और फिर हमने जो स्टफिंग बना के रखे थे उस स्टफिंग को इसके अंदर डाल के फिर अच्छी तरह से उसको कवर कर लेंगे। आपके पास अगर मोदक का सांचा ना हो तो बिना मोदक के सांचे के भी आप मोदक बना सकते हैं। तो इस तरह से हमने मोदक को बना लिया है। एक निकाल के आपको दिखा देती हूँ। बहुत अच्छी तरह से मोदक हमारा बन के तैयार हुआ है। बिल्कुल इसी प्रोसेस में हम बाकी के भी मोदक बना के तैयार कर लेंगे। तो आ, हमने यहाँ पे 21 मोदक बना के तैयार कर लिया है। तो चलिए अभी हम उसको स्टीम कर लेते हैं। तो स्टीम करने के लिए इस तरह से हमने एक कढ़ाई के अंदर पानी को गर्म कर लिया है, उसके ऊपर एक प्लेट रख लिया है और उसके ऊपर एक गीला कपड़ा को रख लिया है। उसके बाद हम जितने सारे मोदक को बना के रखे थे वो सारे मोदक को हम इसके ऊपर रख लेंगे। थोड़े थोड़े डिस्टेंस में रखेंगे। आपके स्टीमर के अंदर जितने जगह है आप उसके हिसाब से ही मोदक को रखिएगा, ज़्यादा क्वांटिटी में मोदक मत रखिएगा। तो यहाँ पर मैंने उसको 10 से 12 मिनट तक स्टीम कर लिया था और अभी स्टीम होके तैयार हो गया है मोदक। तो उसके ऊपर हम थोड़े-थोड़े केसर वाले दूध को इस तरह से डाल देंगे और डालने के बाद हम इसके ऊपर गार्निश करने के लिए एक-एक केसर के धागे भी सजा देंगे। तो अभी हमारा जो ukadiche Rava Modak बनके तैयार हो गया है। तो बप्पा के पास उसको हम भोग चढ़ा लेते हैं। इस बार गणेश चतुर्थी पर बप्पा के लिए 21 मोदक आप घर पर ज़रूर बनाइएगा और आपके अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो इसी उम्मीद के साथ आप सबसे भी विदा ले रही हूँ। फिर मिलते हैं, नमस्ते।